हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करने वाले हैं method of preparation of phenol and chemical reactions of phenol. Phenol की सिंथेसिस कैसे की जा सकती है, लाइक इंडस्ट्री में सिंथेसिस कैसे हो सकती है, आ, आपके लैब में आप कैसे Phenol को सिंथेसाइज कर सकते हैं, और जो Phenol है वो हमारी कौन-कौन सी रिएक्शन दे सकता है, वो सारी चीज़ें आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं method of preparation of phenol. ठीक है, method of preparation of phenol. ठीक, इसमें जो पहले हमारे पास रिएक्शन है, जो पहला, अ, रिएजेंट है जिससे हम Phenol बना सकते हैं वो है आपका methoxy benzene. From, from methoxy benzene. ठीक है, मिथॉक्सी बेंजीन से हम कैसे बनाएंगे, तो ये आपका एक कंपाउंड है जिसे हम कहते हैं मिथॉक्सी बेंजीन। ठीक है, इसकी रिएक्शन हम करा रहे हैं स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट से, और इसे हल्का सा हम थोड़ा सा क्या करेंगे, हीट कर देंगे। जैसे ही आप इसे हीट करेंगे तो क्या होगा, यहाँ से ये सी एच थ्री और ये आई, ये इतना मॉलिक्यूल अलग हो जाएगा। ठीक है ना, ये कंपाउंड अलग हो गया। नेक्स्ट ये वाला जो हाइड्रोजन होगा, फिर ये हाइड्रोजन जाके इस ऑक्सीजन पर, ठीक, इस वाले ऑक्सीजन पर अटैक करेगा और एक नया कंपाउंड बना लेगा जिसे हम Phenol कहते हैं। ठीक, ये क्या है, Phenol. और यहाँ पर ये जो आपका है ये क्या है, मिथॉक्सी बेंजीन। ठीक, और क्या मेथड हो सकते हैं इसके बनाने के, तो नेक्स्ट हमारे पास मेथड है वो है from haloarenes. From haloarenes या इसी को हम कहते हैं डाउस प्रोसेस। ठीक है, haloarenes का सीधा सीधा मतलब है कि एक कोई हैलोजन होगा जो कि एक एरोमेटिक रिंग से जुड़ा हुआ होगा, एरोमेटिक रिंग लाइक एक, अ, आपकी बेंजीन है ना। तो यहाँ पर जो हम कंपाउंड ले रहे हैं, जो रिएजेंट ले रहे हैं, वो है आपका क्लोरोबेंजीन। क्लोरोबेंजीन की आप रिएक्शन करा दीजिए एक बेस लाइक NaOH से, और टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा होना चाहिए लाइक 300 डिग्री सेंटीग्रेड, और जो प्रेशर है वो भी काफ़ी ज़्यादा होना चाहिए लाइक 3000 PSI। ठीक है, अब इतना टेम्परेचर और इतना प्रेशर आप लैब में तो मेंटेन कर नहीं सकते, ये इंडस्ट्री में ही मेंटेन हो सकता है, इसीलिए जो प्रोसेस है इसे हम क्या बोलते हैं, इंडस्ट्रियल प्रोसेस।
ठीक है, ये क्या है, एक इंडस्ट्रियल प्रोसेस है। अब इतना करने पे क्या होगा, यहाँ से एक Cl और ये H, ठीक है, माइनस एच सी एल होगा। एच सी एल निकलने के बाद में ये वाला जो जितना भी कंपाउंड बचा हुआ है, ये NaO, ये जाके benzene ring से जुड़ जाएगा, और जब benzene ring से जुड़ेगा तो एक नया कंपाउंड बनेगा जिसे हम बोलते हैं सोडियम phenoxide आयन। ठीक, अब इस सोडियम phenoxide आयन की रिएक्शन हम डाइल्यूट HCl से अगर करा दें तो क्या होगा, यहाँ से ये Na और इधर से ये Cl, ठीक, ये माइनस NaCl हो जाएगा, ये minus NaCl, अ, सोडियम क्लोराइड निकल गया। यहाँ पर बचा क्या, तो एक हाइड्रोजन बच रहा है, ये हाइड्रोजन आके उस ऑक्सीजन से जुड़ेगा और जैसे ही वो हाइड्रोजन ऑक्सीजन से जुड़ेगा तो एक नया कंपाउंड बनेगा जिसे हम कहते हैं Phenol. ठीक, ये आपका क्या बन गया, Phenol बन गया। रिएक्शन काफ़ी आसान है, आप आसानी से कर सकते हैं। ठीक है, और ये जो हमने कंपाउंड लिया था इसे बोलते हैं क्लोरोबेंजीन। नेक्स्ट जो रिएक्शन है हमारे पास वो है थर्ड नंबर की reaction, from benzene sulphonic, benzene sulphonic acid, या इसी को आप, और आप क्या कह सकते हैं, pyrolysis of, pyrolysis of sodium benzene sulphonate. अभी हम बात कर लेंगे कि पायरोलिसिस क्या है, सोडियम बेंजीन सल्फोनेट क्या है। एक्चुअली देखो जो सल्फोनिक एसिड है, ये सल्फोनिक एसिड, इसी से हमारा ये बेंजीन सल्फोनेट बनेगा। एक्चुअली रिएक्शन के बीच में बनेगा, तो कुछ रिएक्शन में वहां से आपको रिएक्शन दिख सकती है, कुछ में आपको इधर से रिएक्शन भी देखी जा सकती है। तो क्योंकि हम रिएक्शन स्टार्ट करने वाले हैं benzene sulphonic acid से, तो यहाँ पर हमने benzene sulphonic acid ले लिया, SO3H। ये अगर अब मैं पूछूं कि आपने कहाँ बनाया था, तो जब sulphonation कर रहे थे हम लोग तब ये कंपाउंड वहां पर आपको मिला था, है ना। इसे क्या बोलते हैं, तो ये है आपका sulphonic acid, benzene sulphonic acid, benzene sulphonic acid. अब benzene sulphonic acid की रिएक्शन आप करा दीजिए एक बेस लाइक NaOH से, ठीक है। NaOH से जैसे ही आप रिएक्शन कराएंगे तो क्या होगा, यहाँ से ये हाइड्रोजन और इधर से ये OH माइनस H2 यानी वाटर रिमूव हो जाएगा। बाकी का बचा हुआ आप ये जो Na है ये इसी से जोड़ दीजिए, S O three N A, ठीक। ये जो कंपाउंड आया इसे ही हम बोलते हैं सोडियम बेंजीन सल्फोनेट। इसे क्या बोलते हैं? सोडियम benzene sulphonate, ठीक है। अब सोडियम बेंजीन सल्फोनेट की फिर से रिएक्शन कराएंगे हम एक्सेस मॉलिक्यूल ऑफ NaOH से, लाइक टू एन ए ओ एच, ठीक है। अब इस टू एन ए ओ एच कुछ इस तरह से हम लिख सकते हैं, अगर अलग-अलग लिखें लाइक एन ए ओ एच और फिर से एन ए ओ एच, एक तो ये। फिर बात आ रही है उसमें पायरोलिसिस की, जहां पर भी ये आपको टर्म देखने को मिल जाए ना, मतलब वहां पर टेम्परेचर काफी ज्यादा मिलने वाला है आपको। तो जो यहाँ पर टेम्परेचर है वो होगा अप्रॉक्स 300 डिग्री सेंटीग्रेड, और टेम-, अ, इसका जो प्रेशर होगा वो भी काफ़ी ज़्यादा आपको देखने को मिलने वाला है। अब मैंने कहा था अगर इतना टेम्परेचर और इतना प्रेशर आपको कहीं देखने को मिलता है किसी रिएक्शन में, तो ऑब्वियस सी बात है वो एक इंडस्ट्रियल मेथड होगा, आप इस प्रोसेस को लैब में, अ, फिजिबल नहीं बना सकते, है ना। तो ये भी एक तरह का क्या होगा, इंडस्ट्रियल मेथड होगा। अब क्या होगा देखो, जैसे ही ये NaOH आएंगे दो, तो ये इतना, इतना जो कंपाउंड है वो यहां से रिमूव होगा, और रिमूव होने के बाद में तो क्या रिमूव हो रहा है देखो, Na, हम्म, आप कहीं भी लिख सकते हैं, लाइक इस एरो के ऊपर आगे पीछे कहीं लिखना है, ठीक है, N A two S O three, ये इतना कंपाउंड यहां से रिमूव हो गया। और क्या रिमूव हो सकता है, तो यहां से ये देखो एच टू ओ यानी माइनस एच टू ओ, ये भी रिमूव हो गया। तो बच क्या रहा है, ये इतना एन ए ओ बच रहा है, ये आके सीधे इस रिंग से जुड़ जाएगा। तो जो रिंग से जुड़ेगा उसे आप उसी तरीके से बना लीजिए, ओ एन ए, ठीक, ये बन गया बहुत आसानी से। अब इसकी पहले वाली रिएक्शन को अगर आप थोड़ा सा याद करें तो इतना बनते ही फिर क्या किया गया था, तो इतना बनते ही हमने क्या किया था, एक एच सी एल से, डाइल्यूट एच सी एल से इसकी रिएक्शन करा दी थी, है ना। जैसे ही आप डाइल्यूट एच सी एल से इसकी रिएक्शन कराओगे तो यहाँ से ये एन ए और ये वाला C L minus N A C L यहाँ से हट जाएगा। हटने के बाद में ये एक हाइड्रोजन बच रहा है, ये सीधे जाके इस वाले ऑक्सीजन पे, ये जो यहाँ पर ऑक्सीजन है इससे जुड़ जाएगा। तो इस ऑक्सीजन पे जैसे ही वो हाइड्रोजन जुड़ेगा तो एक कंपाउंड मिलेगा जो कि कुछ Phenol के जैसा दिख रहा है और वो Phenol ही है। इसे क्या बोलते हैं फिर हम, Phenol. ये जो इंटरमीडिएट है ये वही है आपका सोडियम, सोडियम phenoxide आयन, ठीक है। तो क्या किया हमने, सबसे पहले हमने benzene sulphonic acid लिया, ये आपका benzene sulphonic acid है, उसमें हमने NaOH से रिएक्शन करा दी, तो उस पूरी प्रोसेस में हमें H2O बाहर निकल गया और एक इंटरमीडिएट मिला जिसे हम बोलते हैं सोडियम बेंजीन सल्फोनेट। फिर सोडियम बेंजीन सल्फोनेट की एक्सेस अमाउंट में जो NaOH लिया था उसे रिएक्शन कराई, वहाँ पर जो है Na two, Na two और SO3 बाहर निकल गया और एक H2O का मॉलिक्यूल निकला। फिर जो हमें कंपाउंड मिला है ना, ये क्या था, सोडियम phenoxide आयन, इसकी रिएक्शन हमने फिर से HCl से करा दी और फिर लास्ट में हमें Phenol मिल गया, ठीक है। नेक्स्ट जो है फोर्थ नंबर की रिएक्शन वो है फ्रॉम cumene, या इसी को आप कह सकते हैं oxidation of, oxidation of cumene, ठीक है। Cumene का oxidation करना है। एक्चुअली अगर देखें cumene की सिंथेसिस कैसे हो-, होती है, तो पहले हम देख लेते हैं cumene का स्ट्रक्चर क्या है। तो एक बेंजीन है, बेंजीन पे कुछ इस तरह से तीन कार्बन जुड़े हुए हैं, ठीक, इस तरीके से, इसे हम बोलते हैं cumene. कुछ गलत लिख गया क्या, cumene, या इसी को आप बोल सकते हैं आइसोप्रोपाइल बेंजीन, आइसोप्रोपाइल बेंजीन, ठीक। इसकी सिंथेसिस अगर कैसे हो सकती है, तो आपने जब फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन रिएक्शन पढ़ी थी ना, तो उसमें ये कंपाउंड सिंथेसाइज हो सकता है। जैसे वहाँ पर हम मिथाइल क्लोराइड से रिएक्शन करा रहे थे, इथाइल क्लोराइड से करा रहे थे, अगर आप प्रोपाइल क्लोराइड से कराएं तो वहाँ पर अच्छे से ये वाला प्रोडक्ट बन सकता है, है ना। तो इस पे नहीं जाएंगे कि ये कैसे बना, अभी हम बात कर लेते हैं इससे जो है Phenol कैसे बनेगा। तो इसमें क्या कराइए, सीधी सी बात है, यहाँ पर क्या बता रहा है, oxidation बता रहा है, तो आपने क्या किया, oxidation करा दिया। Oxidation कराया और किसके प्रेजेंस में, तो यूवी लाइट के प्रेजेंस में करा रहे हैं, यूवी लाइट के प्रेजेंस में, ठीक है। अब जब भी आपको कहीं भी ये यूवी लाइट दिख जाए, ठीक है, ये अगर यूवी कहीं भी दिख जाए तो समझ जाइए कि फ्री रेडिकल वाला मैकेनिज्म यहां पर लगेगा, फ्री रेडिकल, ठीक, यानी इस पूरी रिएक्शन में फ्री रेडिकल का जनरेशन होगा। खैर अभी हम मैकेनिज्म पे नहीं जाएंगे, बस सिंपल सी हम बात कर लेते हैं oxidation कैसे होगा। अब यहाँ जो ये ऑक्सीजन है ये आके सीधे इस वाले कार्बन पर अटैच होगा, तो जब अटैच होगा ये कार्बन इससे जुड़ा हुआ इधर सी एस थ्री, इस तरफ भी सी एस थ्री, इससे जुड़ के जाएगा आपके दो ऑक्सीजन, ठीक, ये वाले जो दोनों ऑक्सीजन है वो जुड़ गए। अब ये जो पर्टिकुलर कंपाउंड है इसे हम बोलेंगे cumene hydro peroxide, ठीक। देखो परऑक्साइड क्यों कह रहे हैं तो पता है, जब ऑक्सीजन सिंगल बॉन्ड ऐसे जहां भी मिल जाएगा आपको परऑक्साइड ही, उस कंपाउंड को पर्टिकुलरली परऑक्साइड की कैटेगरी में रखेंगे। अब क्या होगा, इतना ये बन गया, ठीक है। अब नेक्स्ट आप इसमें एक रिएक्शन करा दीजिए लाइक H2, ठीक, एसिड से, या इसी को आप H3O भी लिख सकते हैं, कुछ ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब क्या होगा, यहां से आपका एक कंपाउंड निकलेगा लाइक ये वाला, ठीक है। तो ये क्या है, C H three C C H three और इससे जुड़ा हुआ एक ऑक्सीजन, यानी इस पूरे कंपाउंड को आप क्या कहते हैं, इसे कहते हैं एसीटोन, ठीक है। अब बचा क्या, तो बचा हमारे पास यहाँ पर OH और ये वाला बेंजीन, इन दोनों को आप आपस में जोड़ दीजिए और ये जो कंपाउंड बन के आया इसे हम बोलते हैं Phenol, ठीक है। अब देखो यहाँ जो हमने कहा ना ये OH आप इधर जोड़ दीजिए, मैकेनिज्म एक्चुअल में ऐसा होगा नहीं, ठीक, मैकेनिज्म कुछ दूसरा होगा, बट अभी के लिए आप ये चीज़ समझ सकते हैं। इसमें हमने क्या किया, cumene, cumene का यूवी की प्रेजेंस में, यूवी लाइट के प्रेजेंस में oxidation कराया। Oxidation कराने के बाद में हमें एक कंपाउंड मिला जिसे हम बोलते हैं cumene हाइड्रोपरॉक्साइड। फिर उसकी हमने जो है हाइड्रोनियम आयन, इसे बोलते हैं हाइड्रोनियम आयन, है ना, उसकी प्रेजेंस में हमने फिर से रिएक्शन कराई तो वहां पर उसने क्या लूज किया, एक एसीटोन लूज किया, और एक और आपके पास जो मेन कंपाउंड आपका बन के आया वो था आपका Phenol, ठीक है। नेक्स्ट रिएक्शन देख लेते हैं हम। तो जो फिफ्थ हमारी रिएक्शन है फ्रॉम diazonium salt, ठीक, फ्रॉम diazonium salt. अब ये diazonium compound क्या होता है, ये कैसे बनता है, तो थोड़ा सा एक स्टेप हम पीछे से इस synthesis को देखेंगे। और जो diazonium salt हैं आपके वो बनते हैं एनिलीन से, ठीक, ये है आपका एनिलीन। एनिलीन की रिएक्शन आप NaNO2 और HCl से कराइए, ठीक है, बहुत ही कम टेम्परेचर पर, बहुत ही कम टेम्परेचर पर। तो क्या है, एक आपको सॉल्ट मिलता है N2Cl, ठीक, इधर पॉजिटिव और उधर निगेटिव। इस पर्टिकुलर कंपाउंड को बोलते हैं हम benzene diazonium chloride, ठीक है। फिर फर्दर इसकी रिएक्शन आप करा दीजिए वाटर से, और इस वाटर को हम और कैसे लिख सकते हैं, तो आप कुछ इस तरह से भी इसको लिख सकते हैं, ठीक है। होगा क्या, यहाँ से एक एच सी एल माइनस होगा, ठीक है, ये हो गया एच सी एल माइनस, यहाँ से एन टू गैस भी निकलेगी, ठीक है, ये वाली एन टू गैस भी निकल गई। तो बचा कितना कंपाउंड, ऑब्वियस सी बात है ये वाला कंपाउंड बच रहा है और ये आके सीधे आपकी रिंग से जुड़ जाएगा। और अब जो कंपाउंड बन के आया इसे हम बोलते हैं Phenol, ठीक है। इसका मैकेनिज्म बहुत ही इंटरेस्टिंग है, कभी अगर, अ, अगले किसी लेक्चर में देखेंगे तो हम इसके मैकेनिज्म पे बात करेंगे, है ना। अब हम नेक्स्ट डिस्कस करने वाले हैं chemical reaction of, chemical reactions of phenol, ठीक है। तो जो हमारे पास फर्स्ट यहाँ पर रिएक्शन है वो है reaction with, with zinc dust, ठीक है। जिंक डस्ट से हम रिएक्शन कराने वाले हैं। तो ये आपका Phenol है, ठीक है, इसकी आप रिएक्शन करा दीजिए जिंक से, जेड एन, है ना, और हल्का सा आपको हिट कर देना है। तो होगा क्या, ये वाला ऑक्सीजन और इधर का ये Z N minus Z N O, ये इतना निकल जाएगा। अब जो रिमेनिंग कंपाउंड है वो बचेगा आपका सिर्फ बेंजीन। क्या बचा ये, बेंजीन। तो जब भी आपसे कभी बेंजीन बनाने की प्रोसेस पूछी जाए ना, तो आप Phenol से बेंजीन बड़ी आसानी से बना सकते हैं। सेकंड हमारे पास जो है, सेकंड है reaction with, reaction with phosphorus, phosphorus pentachloride, ठीक है, यानी P C L five. P C L five से अगर रिएक्शन करें, अब देखो पी सी एल फाइव जो है ना, उसके अगर स्ट्रक्चर की बात करें तो कुछ ऐसा आपको दिखने वाला है, पांच क्लोरीन से जुड़े हुए हैं ना। ये स्ट्रक्चर थोड़ा सा आप याद रखना, इस पर भी हम डिस्कस करेंगे। ये आपका Phenol है, Phenol की रिएक्शन आप करा रहे हैं पी सी एल फाइव से, ठीक है। पी सी एल फाइव से जब आप रिएक्शन कराएंगे तो यहाँ पर जो देखो इधर से एक हाइड्रोजन, इधर से एक हाइड्रोजन और यहाँ का एक एस सी, एक सी एल, ठीक है, एक सी एल, लाइक किसी एक सी एल की बात हो रही है, उधर से एक हाइड्रोजन कुछ ऐसा, ये वाला हाइड्रोजन और वहां से एक सी एल, तो माइनस एस सी एल हो जाएगा, ठीक है, माइनस एस सी एल हो रहा है। अब यहाँ से ये ऑक्सीजन भी निकलेगा, ये वाला जो ऑक्सीजन है ये भी निकलेगा और यहाँ से एक सी एल निकलेगा, ठीक है ना। अब अगर देखो तो इस वाले पी की वैलेंसी कुछ गड़बड़ सी हो गई, यानी अगर एक ऑक्सीजन इससे आगे जुड़ जाए, कितने दो सी एल यहाँ से निकल गए ना, एक तो एच के साथ निकल गया, एक और बाहर निकल गया, दो निकल गए। तो अगर हम ये कह दें कि P O C L three, ठीक है ना, इससे अगर ऑक्सीजन जुड़ जाए, डबल बॉन्ड इस तरीके से ऑक्सीजन जुड़ जाए तो क्या होगा, P O C L three. देखो अगर हम उतना, अ, हटा दें उन चीज़ों को, लाइक, ठीक है, अब अगर तुम ध्यान दो पहले पांच थी, अभी पांच वैलेंसी क्योंकि डबल बॉन्ड थे, ऑक्सीजन जुड़ गया, एक एच सी एल निकल गया। अब जो सी एल एक यहां से निकला था, जो इससे एक सी एल निकला था, ये वाला सी एल सीधे आगे बाइंड करेगा इस वाली पोजीशन से, तो बनाएगा क्या, एक क्लोरोबेंजीन बनाएगा, ठीक है। अगर आप मैकेनिज्म नहीं जानना चाहते हैं तो सीधे सीधे इतनी सी आप ये रिएक्शन लिख दीजिए, इनफ है। जब फास्फोरस पेंटाक्लोराइड के साथ में एक रिएक्शन कराई जाएगी तो आपको क्लोरोबेंजीन मिलने वाला है। ये क्या है आपका, इसे बोलते हैं हम क्लोरोबेंजीन। ये रिएक्शन थोड़ी सी आपको टफ मिलेंगे, है ना, टफ से हम थोड़ा सा इजी की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है। नेक्स्ट जो रिएक्शन है, जो थर्ड नंबर की आपकी रिएक्शन है, वो है कैटालिटिक Halogenation. Catalytic Halogenation. अब Phenol का अगर हाइड्रोजनेशन कराया जाए, देखो हाइड्रोजनेशन का आप मोटा-मोटा मतलब समझ लीजिए, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है। इसमें क्या होगा, थ्री मॉलिक्यूल ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है, एनआई की प्रेजेंस में 150 डिग्री टेम्परेचर पर आप ये रिएक्शन कराएंगे तो क्या होगा, जितने भी कार-, अ, बेंजीन में जितने भी कार्बन्स हैं उन सब पे एक एक एक्स्ट्रा हाइड्रोजन ऐड हो जाएगा और कुछ इस तरह का एक आपको कंपाउंड मिलने वाला है, जिसे हम बोलते हैं साइक्लो हेक्सा साइक्लोहेक्सानॉल, साइक्लोहेक्सेनॉल, ठीक है, साइक्लोहेक्सेनॉल, ये आपको एक कंपाउंड मिल जाएगा। तो जो नेक्स्ट फोर्थ नंबर के हमारे पास रिएक्शन है वो है oxidation. फोर्थ है हमारे पास oxidation. Oxidation में क्या होगा, फिर से Phenol रिएक्ट करेगा, ये आपका Phenol हो गया, क्योंकि oxidation हो रहा है तो O2 से ही रिएक्शन होगी। Phenol का जब oxidation होगा तो एक आपको कंपाउंड मिलने वाला है कुछ इस तरह से, ठीक, ये हमारा ये, तो इस कंपाउंड को हम क्या बोलते हैं, वन कमा फोर बेंजोक्विनोन, बेंजोक्विनोन, ठीक है। एक और चार क्यों कहा गया, one two three and four, दोनों पोजीशन में आप देख रहे हो कीटोन ग्रुप लगे हुए हैं, ठीक है। तो जो नेक्स्ट हमारे पास रिएक्शन है फिफ्थ नंबर की, रिएक्शन विद अमोनिया, ठीक है, अमोनिया से रिएक्शन कराएंगे, ये Phenol होगा आपका, ठीक है, और इसकी रिएक्शन हम करा रहे हैं अमोनिया से in the presence of anhydrous ZnCl2 at higher temperature, ठीक है, ZnCl2 at higher temperature, ये आपका ZnCl2 है, ZnCl2, ठीक है, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर पर। तो क्या होगा, यहाँ से OH और इसका एक हाइड्रोजन, ठीक है, इतना माइनस होगा, यानी माइनस एच टू वाटर यहाँ से निकल जाएगा, और यहाँ पर बचा क्या, तो यहाँ पर एन एच टू बचा अभी, ठीक है, एक हाइड्रोजन वहां से निकला है, एक एच, अ, सॉरी, एक, अ, एन एच टू हमारा पूरा बचा और ये एन एच टू आके सीधे इस वाली पोजीशन से जुड़ जाएगा, और इसे हम कहते हैं एनिलीन। कभी Phenol से एनिलीन बनना है, कभी एनिलीन से Phenol, हम इंटरचेंज कर सकते हैं। तो जो नेक्स्ट हमारे पास रिएक्शन है सिक्स नंबर के जो रिएक्शन है वो है reaction with benzoyl chloride, reaction with benzoyl chloride, ठीक, बेंजोइल क्लोराइड से आप रिएक्शन कराइए। थोड़ा सा हम you know थोड़ा सा चेंज करने वाले हैं ओरिएंटेशन को Phenol के, लाइक अब Phenol हम कुछ इस तरह से बनाएंगे और उसका कारण भी हम बताते हैं आपको, ठीक है ना, ऐसा नहीं कि उस तरीके से आप बना नहीं सकते थे। ये हो गया, ठीक है। अब क्योंकि हम बेंजोइल क्लोराइड की बात कर रहे हैं तो बेंजोइल क्लोराइड का स्ट्रक्चर क्या होता है, कुछ इस तरह से, ठीक है, ऐसे। अब क्या होगा, यहाँ से ये एच सी एल माइनस होगा, तो आप माइनस कर दीजिए, माइनस एच सी एल, ये माइनस हो गया, और ये रिएक्शन एन ए ओ एच की प्रेजेंस में होती है, ठीक है, तो ये आप लिख सकते हैं कैटलिस्ट। अब जितना भी रिमेनिंग कंपाउंड है उसे आप एक में जोड़ दीजिए। इधर ये वाली रिंग है, आपने ये रिंग बना दी, ठीक है, उससे जुड़ा हुआ एक ऑक्सीजन है, उससे क्योंकि ये इतना तो बाहर निकल गया, उससे जुड़ा हुआ सीधा ये कार्बन है, कार्बन, कार्बन से जुड़ा हुआ एक ऑक्सीजन, फिर इससे जुड़ी हुई एक रिंग है, ये बन गया। इसे हम बोलते हैं फिनाइल बेंजोएट, फिनाइल बेंजोएट। अभी जो फिनाइल बेंजोएट है ये आपने लैब में भी बनाया होगा, थर्ड सेमेस्टर में इसका प्रैक्टिकल है, है ना, to synthesize phenyl benzoate from phenol etcetera. इसके बाद जो रिएक्शंस हैं हमारे पास वो आपके खुद सिलेबस में मेंशन है, लाइक जो हमारे पास नेक्स्ट, इससे पहले जो हमने देखी सिक्स, अब जो नेक्स्ट हमारे पास रिएक्शन है सेवन नंबर की, सेवन नंबर में जो आपके पास रिएक्शन है लाइक, Halogenation में आप आ जाइए तो क्लोरिनेशन, ठीक है। क्लोरिनेशन कराने के लिए बहुत ही सिंपल सा है कि आप एक Phenol ले लें, क्योंकि बेंजीन में रिएक्शन हमने पढ़ी हुई है सारी, एक Phenol, और Phenol की रिएक्शन आपको किससे करानी है, सी एल टू से, प्लस सी एल टू, और किसकी प्रेजेंस में करानी है, तो A L C L three. अब देखो ओ एच कैसा ग्रुप है, अगर आपने ये थोड़ा सा ध्यान दिया ना कि ओ एच कैसा ग्रुप है, ओ एच एक इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है, तो ये इनकमिंग इलेक्ट्रोफाइल को कहाँ डायरेक्ट करेगा, तो ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पे डायरेक्ट करेगा। तो जो कंपाउंड बनेगा O H as it is रहेगा, या तो सी एल यहाँ जुड़ेगा या तो सी एल की पोजीशन थोड़ी सी चेंज होगी और सी एल इस पैरा पोजीशन पे जुड़ेगा। ठीक इसी तरीके से एट नंबर की जो रिएक्शन है ब्रोमिनेशन, आप एकदम सेम ऐसे ही करा सकते हैं, ठीक है। Phenol लिया, Phenol की रिएक्शन आप करा रहे हैं बी आर टू से, ठीक है, बी आर टू से और A L B R three के प्रेजेंस में, तो जो कंपाउंड है वो क्या बनेगा आपका, एक तो ओ एच है, या तो बी आर यहाँ जुड़ेगा, ठीक है, और या तो जो बी आर है आपका वो यहाँ जुड़ेगा। कुछ ज़्यादा तेज हो रहा है, ठीक है, बहुत ही आसान सी रिएक्शन है ना, बहुत आसानी से हो जाएंगी। तो ये दोनों एक्चुअली Halogenation की कैटेगरी में आ जाएंगी। नेक्स्ट हम देख लेते हैं और कौन सी रिएक्शन है हमारे पास। तो और जो आपके सिलेबस में ही मेंशन है वो रिएक्शन हैं, लाइक एट्थ नंबर की जो रिएक्शन है वो हमारे पास Nitration.
Nitration, ठीक है। Nitration किस, किसकी प्रेजेंस में होता है, तो एच टू एस ओ फोर और एच एन ओ थ्री के प्रेजेंस में होता है, जो कि हमने बेंजीन में देखा हुआ है। सेम Phenol के साथ नहीं होगा, ये आपका Phenol है, ठीक है। अब Phenol की रिएक्शन आप करा रहे हैं कंसंट्रेटेड एच एन ओ थ्री और एच टू एस ओ फोर से। जैसे ही आप ये रिएक्शन कराएंगे तो यहाँ पर एक एन ओ टू प्लस वाला इलेक्ट्रोफाइल जनरेट होगा और जो कंपाउंड आपको मिलने वाला है वो है कुछ इस तरीके से, जो एन ओ टू अटैक करेगा या तो यहाँ करेगा, ठीक है, बट जनरली आपने देखा होगा ये वाला कंपाउंड नहीं ही बनता है, उसका एक अलग लॉजिक है, वो बाद में हम फिर कभी देख लेंगे। और या फिर जो एन ओ टू प्लस है वो आपका पैरा पे अटैक करेगा, मेटा पे क्यों नहीं अटैक करेगा ये जो है आप हमें बताएंगे, ठीक है, मेटा पे अटैक क्यों नहीं करेगा। इसी तरीके से जो हमारे पास और कुछ रिएक्शंस हैं, लाइक हम सारी रिएक्शन आप देख लेंगे। और कौन सी रिएक्शन है, लाइक नाइन्थ नंबर की जो रिएक्शन है हमारे पास वो है sulphonation, ठीक है। sulphonation किसकी प्रेजेंस में हो रहा था, तो sulphonation हो रहा था एच टू एस ओ फोर की प्रेजेंस में। बेंजीन में अगर आपको थोड़ा सा ध्यान हो, दो molecule H two S O four के ले रहे थे, ठीक है ना, ऐसे ये दो मॉलिक्यूल ले रहे थे हम एक्चुअली। यहाँ भी एक जो है आपको दो तरीके के कंपाउंड मिल सकते हैं, या तो एस ओ थ्री एच यहाँ अटैक करेगा, या दूसरी कंडीशन क्या हो सकती है, एस ओ थ्री एच इस वाली पोजीशन पे अटैक करे, ठीक है। नेक्स्ट जो दो रिएक्शन और बचती हैं हमारे पास, या आप एक ही रिएक्शन कह सकते हैं, फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन, है ना। तो ये कितने नंबर की रिएक्शन होगी हमारे पास, नाइन एंड टेंथ जो रिएक्शन है वो हमारे पास है Friedel Craft alkylation. Friedel Craft alkylation की अगर बेसिकली हम बात कर लें तो रिएक्शन आप कराते थे किसी भी एक एल्किल क्लोराइड से या एल्काइल क्लोराइड से, ठीक है। तो यहाँ पर हम C S three C L मान के चल रहे हैं और जो कैटलिस्ट था वो था आपका A L C L three, ठीक है। जब आप इससे रिएक्शन कराते हैं तो ऑब्वियस सी बात है जो इनकमिंग इलेक्ट्रोफाइल है या तो यहाँ जुड़ेगा या फिर दूसरी कंडीशन है कि वो इस वाली पोजीशन पे जुड़ेगा सी एस थ्री, ठीक है ना। तो ये कुछ रिएक्शंस थी, कुछ मेथड ऑफ preparation थे Phenols के बारे में। इसकी जो पूरी पीपीटी है वो मैं एक लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से सारा ही मटेरियल, सारे नोट्स आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है ना। I hope कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। Thank you.